एक भिखारी था जो एक छोटे से कस्बे में रेलवे स्टेशन के बाहर फुटपाथ पर बैठ करके भीख मांगा करता था। उसके पास पुराना सा कटोरा हुआ करता था, उसमें कुछ चार पांच सिक्के रख लेता था और उन सिक्कों से आवाज करता था। लोग आकर्षित होते थे और उसे पैसे देते थे। साथ में वो गाना भी गाता था कि तुम गरीबों की सुनो, तुम्हारी सुनेगा, तुम दस रुपए दोगे वह एक लाख देगा। और एक के दुक्के लोग जिनका ध्यान आकर्षित हो जाता था, जिनको दया आ जाती तो सिक्के डाल के निकल जाते थे। यह उसका रोज का रूटीन था। उस कस्बे के लोग कहते थे, इस भिखारी के जो खानदान था वह बहुत अमीर था, पता नहीं इसकी क्या हालत हो गई ऐसी कि इसको भीख मांगने की नौबत आ गई। लेकिन पूरी कहानी कोई जानता नहीं था। एक शाम में और रोज की तरह यही काम कर रहा था। उसे लगा कि अब चलना चाहिए, लेकिन फिर उसने सोचा कि पांच दस मिनट और बैठ जाते हैं। तभी एक पैसेंजर वहां से निकला और बड़ी जल्दी में था, लेकिन भिखारी के पास आकर के रुक गया। उसने भिखारी को देखा, कटोरे को देखा, फिर भिखारी को देखा और कटोरे को देखा, फिर अपने जेब में हाथ डाला, पर्स निकाला और सौ रुपए के नोट गिनने लगा। भिखारी की आंखों में नोटों को देखकर चमक आ गई। वह सोचने लगा कि अगर एक मिल जाए तो काम बन जाए। उस आदमी ने भिखारी को एक हजार रुपये दिए और कहा कि कटोरा दोगे? भिखारी सोचने लगा कि एक कटोरा के एक हजार रुपये, उतने में उस आदमी ने भिखारी को दो हजार रुपये दिए और बोला, ये लो। भिखारी ने बिना कुछ सोच जल्दी से उसे आदमी को कटोरा दे दिया। उस आदमी ने कटोरे को उससे लिया और फटाक से कटोरा को अपने बैग में डाला और वहां से चल दिया। और भिखारी भी फटाफट से अपना बैग बोरियां उठाकर फौरन वहां से दूसरी दिशा में चला कि कहीं इसका मन ना बदल जाए। और उस आदमी को लग रहा था कि कहीं भिखारी का मन बदल जाए और कटोरा वापस मांग ले। वो आदमी स्टेशन के अंदर आया, ट्रेन का इंतजार करना लगा। जैसी ही ट्रेन आई वो अंदर चढ़ गया और पीछे पलट पलट के देखने लगा कि कहीं भिखारी वापस ना आ जाए। ट्रेन ने हॉर्न मारी और स्टेशन छोड़ा। फिर उसे आदमी ने चैन की सांस ली, अपने बैग में हाथ डाला और उस कटोरा को निकाला और उसकी वजन जांचने लगा कि कितना भारी है। वह कटोरा आधे किलो का था। यह आदमी धातु का जानकारी था, जौहरी था कि एक नजर पहचान लिया था कि धूल में लपेटा हुआ वह कटोरा एक सोने का कटोरा था। यह बड़ा खुश हो रहा था कि लाखों का कटोरा दो हजार में लेकर आ गया। और भिखारी बहुत खुश हो रहा था कि कटोरे के दो हजार देकर के कोई मूर्ख चला गया। बहुत छोटी सी कहानी उस भिखारी की नहीं है, कटोरा की नहीं है, व्यापारी की नहीं है, जौहरी की नहीं है, बल्कि ये हमारी और अपनी कहानी है। ये जो लाइफ हमें मिली है उसकी वैल्यू हमने कभी लगाई ही नहीं। हमें लगता है मैं तो इस लायक भी नहीं हूं, लगता है मुझे कुछ होगा ही नहीं, मैं तो बस पैदा हुआ हूं। हम अपने दुर्लभ मनुष्य तन की कीमत को कभी पहचान ही नहीं। हम वही गंदा कटोरा लेकर के भीख मांग रहे हैं। हम भूल गए हैं कि ये सोने का कटोरा है, बहुत कीमती है, जिसकी वैल्यू अगर आपने समझ ली तो आपकी लाइफ में चेंज आना शुरू हो जाएगा। दोस्तों, आपको यह कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें।